नमस्ते, मैं हूं Kishore Ajwani. घड़ी इशारा कर रही है नौ बजे रात का वक्त, सौ बात की एक बात का। breaking news आ रही है रेलवे परीक्षा पर मचे हंगामे पर। इस मुद्दे पर बिहार में मचे बवाल के बीच दिल्ली में रेल मंत्रालय में हाई लेवल बैठक हुई, जिसमें आला अफसरों के साथ रेल मंत्री भी मौजूद रहे। यही नहीं, इसमें रेलवे भर्ती बोर्ड के अधिकारी और छात्रों के आरोपों की जांच के लिए बनी कमेटी के सदस्य भी पहुंचे। रेल मंत्रालय की कोशिश है कि जितनी जल्दी हो सके इस विवाद का हल निकाला जाए। बताया जा रहा है कि ग्रुप सी के लिए एक ही परीक्षा करवाए जाने पर फैसला हो सकता है। इससे पहले यह भी खबर आई थी कि पीएमओ के साथ भी एक मीटिंग होगी, लेकिन बाद में वो टल गई। अमित पांडे हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अमित, और क्या पता चल रहा है?
जी किशोर, देखिए रेलवे इस मामले में बहुत गंभीरता दिखा रहा है और आला अधिकारियों की आंतरिक बैठक हुई है और पीएमओ भी इस पूरे के पूरे मामले में नजर बनाए हुए है। रेलवे के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, जिसमें railway recruitment board, railway board के अधिकारी, इसके अलावा अन्य जो लोग हैं उनकी बैठक हुई है और कैसे इस विवाद को हल किया जाए, कैसे जो असंतुष्ट युवा हैं उनका गुस्सा शांत किया जाए, उसकी एक पूरी रूपरेखा तैयार की गई और इसके बाद इसी बात को पीएमओ को भी सूचित किया जाएगा और संभवतः कुछ दिनों में पीएमओ के साथ भी अहम यहाँ पर बैठक होगी।
रेलवे की भर्ती परीक्षा में गड़बड़ियों के खिलाफ विपक्ष के बिहार बंद का असर कई जिलों में दिखा। बिहार की राजधानी पटना समेत कई शहरों में विरोध प्रदर्शनों की वजह से आम लोगों को ट्रैफिक जाम में फंसना पड़ा। इसके अलावा कई जगहों से आगजनी की भी खबरें आई। तो दरभंगा जिले में तो वाम दलों के छात्र संगठनों से जुड़े लोग रेलवे ट्रैक पर पहुंच गए। रेलगाड़ी के आगे जमे प्रदर्शनकारी काफी देर तक वहां जमे रहे और सरकार विरोधी नारे लगाते रहे। ट्रैक रोके जाने की सूचना मिलने के बाद पुलिस भी मौके पर पहुंच गई और काफी देर तक प्रदर्शनकारियों को समझाने के बाद ट्रैक से हटाया गया। बिहार के गया में तो हैरान करने वाली तस्वीरें दिखी, जहां रेलवे ट्रैक पर जुटे प्रदर्शनकारी ट्रैक को ही उखाड़ने की कोशिश करते दिखाई दिए। उन्होंने पटरी के किनारे पर लगे हुक उखाड़ने शुरू कर दिए। मतलब ये कि अगर ट्रेन इस पटरी से गुजरे तो पटरी ट्रेन का वजन न झेल पाए। हालांकि ट्रैक तोड़ने की कोशिश करते दिखे ये लड़के कौन सी पार्टी के थे ये पता नहीं चल पाया। छात्र संगठनों ने समस्तीपुर में भी कुछ सड़कों को जैम कर दिया। सड़क के बीच में टायर जलाकर कुछ प्रदर्शनकारी जमा हो गए।
छात्रों पर दमन नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
बिहार के हाजीपुर में आरजेडी ने कुछ अहम रास्तों को जैम करने की कोशिश की। आरजेडी विधायक की अगुवाई में कुछ प्रदर्शनकारियों ने रामाशीष चौक पर आगजनी कर रास्ता काफी देर तक बंद रखा, जिसकी वजह से आम लोगों की तकलीफें बढ़ गईं। हालांकि राजनीतिक दलों के इस विरोध में छात्रों की मौजूदगी नहीं दिखी। बिहार की राजधानी पटना में भी विपक्षी दलों के नेता बंद को कामयाब करने कराने के लिए पहुंच गए और पूरे शहर में घूम घूम कर बाजार बंद करवाए।
बंद करवाने वालों में वाम पार्टियों के छात्र संगठनों के अलावा पप्पू यादव की पार्टी जन अधिकार पार्टी भी शामिल रही। कई जगहों पर प्रदर्शनकारियों ने आगजनी कर रास्ते जाम कर दिए।
जो तमाम पॉलिटिकल पार्टियां हैं उनके कार्यकर्ता और नेता सड़कों पर उतरना शुरू कर दिए हैं। कहीं आगजनी हो रही है तो कहीं सड़क पर जाम किया गया है।
डाक बंगला चौराहे पर बैठकर प्रदर्शनकारी घंटों तक हंगामा करते रहे।
जांच कमेटी की रिपोर्ट आएगी चार मार्च को और तुरंत बाद उत्तर प्रदेश चुनाव का रिजल्ट आना है एक सप्ताह के अंदर में। असल में उत्तर प्रदेश चुनाव तक यह पूरे मामले को टालना चाहते हैं।
छात्रों के समर्थन में ऐसे नेता भी पहुंचे जिन्हें आरआरबी एनटीपीसी की परीक्षाओं का मतलब तक नहीं पता था।
वह रेलवे बोर्ड की एक संस्था है नॉन टेक्निकल।
आपको इसके बारे में जानकारी नहीं है।
हालांकि पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को रोकने के इंतजाम किए जरूर थे, लेकिन सारे इंतजाम नाकाफी साबित हुए। और दोपहर तक बिहार के कई जिलों में हंगामा चलता रहा और दिल्ली में छात्रों का विवाद सुलझाने की कोशिश चलती रही। रेल मंत्री ने विपक्ष को इस मसले पर राजनीति न करने की नसीहत दी थी। और दूसरी तरफ पटना के कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाने वालों ने भी छात्रों से बिहार बंद का हिस्सा न बनने की अपील की थी। छात्रों से अपील करने वालों में खान सर के नाम से मशहूर यूट्यूबर भी शामिल रहे।
इसलिए आपकी हर मांग को मान लिया गया है। आप किसी भी तरह का कल कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि जब आप प्रोटेस्ट करेंगे तो उसके बीच में कोई दूसरा आदमी भी आके वायलेंस कर देगा।
इस बीच बीजेपी नेता सुशील मोदी ने भी छात्रों से शांत रहने को कहा और रेल मंत्री को एक मौका देने की अपील की।
इसलिए मैं छात्रों से अपील करूंगा कि केंद्र की सरकार पर भरोसा रखें। अश्विनी वैष्णव जी भी आप ही जैसे एक प्रतियोगी परीक्षा से निकल कर यहाँ तक पहुंचे हैं, वो छात्रों के दर्द को जानते हैं।
रेल मंत्री ने विवाद को सुलझाने के लिए दो दिन पहले ही कमेटी के गठन का ऐलान किया था, जो पूरे विवाद पर छात्रों से भी सुझाव लेगी। लेकिन सरकार की कोशिशों का विपक्ष पर कोई असर नहीं हुआ। दिल्ली में यूथ कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। रेल भवन के बाहर यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ता प्रदर्शन करने के लिए पहुंच गए, जहां पहले से धारा 144 लगाई गई थी। लेकिन धारा 144 की परवाह किए बिना कांग्रेस के कार्यकर्ता हाथों में तख्तियां लेकर आगे बढ़ने लगे। पुलिस ने पहले से बैरिकेडिंग कर प्रदर्शनकारियों को रोकने के इंतजाम किए थे, लेकिन प्रदर्शनकारी तख्तियों के अलावा कुछ पुतले भी बनाकर लाए थे।
यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ता रेल भवन की तरफ प्रदर्शन करते हुए जा रहे हैं, लेकिन आप यहाँ देखिए पुलिस के साथ उनकी झड़प हो गई।
पुलिस ने पुतले तो छीनकर नष्ट कर दिए, लेकिन हंगामा नहीं थमा। बैरिकेडिंग पर चढ़कर प्रदर्शनकारी हंगामा करने लगे। पुलिस के अलावा अर्धसैनिक बल के जवान भी तैनात कर दिए गए। पुलिस ने जैसे ही प्रदर्शनकारियों को हटाया, वो सड़क पर बैठकर ही नारे लगाने लगे।
युवाओं को सपने बेचे जा रहे हैं, झूठे सपने। मोदी जी दो करोड़ रोजगार का वादा था, एक लाख नौकरियां नहीं दे पाया।
आखिर हंगामा तब थमा जब कांग्रेस के नेताओं और कार्यकर्ताओं को पुलिस ने खींच खींच कर बस में बिठाया। काफी देर तक धक्का मुक्की चलती रही। जहां मौका मिला प्रदर्शनकारी सड़क पर ही जम गए। काफी देर तक चले हंगामे के बाद कई लोगों को हिरासत में लिया गया। sau baat ki ek baat है कि विरोध बढ़ने के बाद इस मामले में प्रधानमंत्री कार्यालय के भी सक्रिय होने की खबर है, जहां रेलवे के अधिकारियों को बुलाकर मामले पर जानकारी ली गई। रेल मंत्री पहले ही छात्रों की लगभग सभी मांगों पर वैचारिक सहमति जता चुके हैं और कमेटी को भी किसी नतीजे पर पहुंचने से पहले छात्रों के सभी विषय सुनने को कहा गया है।
समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने बीजेपी पर दिल्ली में अपने हेलीकॉप्टर को रोकने का आरोप लगाया। अखिलेश यादव को मुजफ्फरनगर जाना था, जिसके लिए वो पहले दिल्ली पहुँचे, लेकिन वहाँ से उन्होंने एक ट्वीट कर यह आरोप लगाया कि बीजेपी ने उनके हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोक दिया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि वहीं से बीजेपी के एक नेता के हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने की इजाजत दी गई। थोड़ी देर बाद अखिलेश यादव ने एक और ट्वीट किया और बीजेपी पर सत्ता के दुरुपयोग का आरोप लगा दिया। हालाँकि उसी ट्वीट में उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर के उड़ान भरने की जानकारी भी दी।
मैं धन्यवाद देता हूँ जिसकी भी कृपा से मैं आपके पास पहुँचा हूँ।
अखिलेश यादव के आरोपों पर बीजेपी नेता अमित मालवीय ने पलटवार किया। उन्होंने ट्वीट कर अखिलेश के आरोपों को हार से पहले की बौखलाहट बता दिया।
आप टेक्निकल चीज पर भी पॉलिटिकल पाखंड करेंगे। अब अभी कल को कहेंगे कि हमारी साइकिल पंचर हो गई, वो भी बीजेपी जिम्मेदार है।
वहीं सरकारी सूत्रों ने भी हेलीकॉप्टर को रोकने के अखिलेश यादव के आरोपों को गलत बताया और दावा किया कि कमर्शियल फ्लाइट को उड़ान भरने में हमेशा प्राथमिकता दी जाती है। सरकारी सूत्रों के मुताबिक अखिलेश के हेलीकॉप्टर को ईंधन भरने के लिए रोका गया था, जिसके बाद उसे तुरंत ही उड़ान भरने की इजाजत दे दी गई। सौ बात की बात यह कि अखिलेश यादव को जयंत चौधरी के साथ मिलकर मुजफ्फरनगर में दोपहर करीब एक बजे तक एक साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, लेकिन इससे पहले ही अखिलेश ने अपने हेलीकॉप्टर को रोके जाने का आरोप लगा दिया, जिस पर सियासी घमासान खड़ा हो गया। हालाँकि बाद में मुजफ्फरनगर पहुँचे अखिलेश यादव ने जयंत चौधरी के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उत्तर प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और अभिनेता राज बब्बर पार्टी छोड़कर समाजवादी पार्टी में जा सकते हैं। कांग्रेस में आने से पहले भी राज बब्बर समाजवादी पार्टी में ही थे, जिनके कांग्रेस छोड़ने का इशारा किया समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता फखरुल चाँद हसन ने। न्यूज 18 से बातचीत में उन्होंने दावा किया कि उनकी पार्टी लगातार राज बब्बर के संपर्क में है और वो जल्द ही समाजवादी पार्टी में शामिल हो सकते हैं।
उनसे बातचीत हुई है जो सकारात्मक है, जो जो कांग्रेस में गए थे अब वो समाजवादी पार्टी में आ रहे हैं, अपने घर वापस आ रहे हैं।
यही नहीं, फखरुल चाँद हसन ने यह दावा भी किया कि राज बब्बर ही नहीं बल्कि दूसरी पार्टियों के कई और नेता समाजवादी पार्टी में शामिल होने के लिए तैयार हैं। लेकिन राज बब्बर का कांग्रेस छोड़कर जाना पार्टी के लिए एक और झटका हो सकता है, क्योंकि वो पिछले 14 साल से कांग्रेस से जुड़े रहे हैं। हालाँकि उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत जनता दल से की और बाद में वो समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए थे। उन्नीस सौ चौरानवे में समाजवादी पार्टी ने राज बब्बर को राज्यसभा भेजा था और 2004 में वो समाजवादी पार्टी के टिकट पर ही जीतकर पहली बार लोकसभा पहुँचे थे। लेकिन 2006 में उन्होंने समाजवादी पार्टी छोड़ दी थी और इसके दो साल बाद यानी 2008 में वो कांग्रेस में शामिल हो गए थे। 2009 के लोकसभा उपचुनाव में उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर फिरोजाबाद सीट से अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव को हराया था। इसके बाद 2016 में कांग्रेस ने राज बब्बर को यूपी कांग्रेस का अध्यक्ष बना दिया था, जिस पर वो 2000, जिस पद पर वो 2019 तक रहे थे। सौ बात की एक बात यह कि यूपी चुनावों का ऐलान होने के बाद से ही कांग्रेस को कई झटके लगे। उसके तीन नेताओं यूसुफ अली, हैदर अली खान और सुप्रिया आयरन ने पार्टी छोड़ी, जिन्हें उम्मीदवार बनाया गया था। यही नहीं, इमरान मसूद और आरपीएन सिंह जैसे बड़े चेहरों ने भी कांग्रेस का हाथ छोड़ दिया। अब राज बब्बर के भी कांग्रेस छोड़ने की अटकलें लगाई जा रही हैं, जो उन तेईस नेताओं में शामिल रहे हैं जिन्होंने पार्टी नेतृत्व में बदलाव की मांग पर आला कमान को चिट्ठी लिखी थी। बीसीसीआई दो चरणों में रणजी ट्रॉफी करवाएगी। बीसीसीआई ने घरेलू क्रिकेटरों को बड़ी खुशखबरी देते हुए रणजी ट्रॉफी आयोजित करने का ऐलान किया। यह प्रतियोगिता दो चरणों में करवाई जाएगी। इससे पहले कोरोना संकट की वजह से रणजी ट्रॉफी टाल दी गई थी। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने खटीमा में घर घर जाकर चुनाव प्रचार किया। धामी इसी सीट से विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं।
एक तरफ हमने बताया कि इतने काम किए हैं, ये तो हमारे काम है, ये चुनाव भी काम बनाम कारनामे, दूसरी तरफ कारनामे करने वाले लोग हैं।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने संसद में चल रही बजट सत्र की तैयारियों का जायजा लिया। यह बजट सत्र सोमवार से शुरू होगा और मंगलवार यानी एक फरवरी को बजट पेश किया जाएगा। बीएसपी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी उम्मीदवारों की एक और सूची जारी कर दी। इसमें तिरपन नाम शामिल हैं। breaking news आ रही है भोपाल से। आपत्तिजनक टिप्पणी के आरोप में घिरी अभिनेत्री श्वेता तिवारी ने माफी मांग ली। उनके खिलाफ इसी वजह से मुकदमा दर्ज किया गया था। हालाँकि मामले के तूल पकड़ते ही उन्होंने खेद जताया। शूटिंग के लिए भोपाल पहुँची श्वेता तिवारी ने होटल में एक कार्यक्रम के दौरान बयान दिया था, जिस पर हंगामा खड़ा हो गया और उन पर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुँचाने का इल्जाम लगा। मनोज शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मनोज, क्या पता चल रहा है इस पर?
जी किशोर, श्वेता तिवारी की मुश्किलें अभी खत्म होती नजर नहीं आ रही हैं। हालाँकि श्वेता तिवारी ने माफी मांग ली है। उन्होंने अपने वक्तव्य में कहा है कि उनका इरादा किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुँचाने का नहीं था, फिर भी अगर किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुँची है तो इसके लिए वो माफी मांगती हैं। लेकिन मध्य प्रदेश में भोपाल में उनके खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ पंचानवे ए में केस दर्ज है, यानी पुलिस केस दर्ज कर चुकी है। अब आगे जो कुछ भी होगा वो अदालत करेगी और दो सौ पंचानवे ए में जो तीन साल तक की सजा का भी प्रावधान है, जुर्माने का भी प्रावधान है, या दोनों हो सकते हैं।
मध्य प्रदेश के भोपाल में अभिनेत्री श्वेता तिवारी पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में केस दर्ज कर लिया गया। श्वेता तिवारी 23 जनवरी को वहाँ अपनी टीम के साथ आने वाली वेब सीरीज के सिलसिले में पहुँची थी, जिसकी शूटिंग भोपाल में ही होनी है। और इसके लिए वहाँ एक होटल में मीडिया की मौजूदगी में वेब सीरीज के कलाकार एक साथ मंच पर बैठे दिखाई दिए। इस दौरान एक कलाकार से सवाल करने के बीच में ही श्वेता तिवारी ने ऐसा बयान दे दिया जिसने उनकी मुश्किलें बढ़ा दी।
मेरे भगवान ले रहे हैं।
श्वेता तिवारी के इस बयान पर भोपाल में उनके खिलाफ धार्मिक भावनाएँ भड़काने का केस दर्ज कर लिया गया।
दो सौ पचानवे ए
आईपीसी की धारा के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है।
श्वेता तिवारी के बयान का वीडियो सामने आने के बाद ही मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने उनके खिलाफ कार्रवाई के निर्देश दे दिए थे, जिसके बाद उनके खिलाफ मध्य प्रदेश पुलिस ने केस दर्ज कर लिया। असल में श्वेता तिवारी के जिस बयान पर एफआईआर हुई वो उन्होंने तब दिया था जब उनके साथ मंच पर ही मौजूद एक दूसरे कलाकार सौरभ राज जैन से सवाल किया गया। सौरभ राज जैन वही एक्टर हैं जिन्होंने एक धार्मिक सीरियल में भगवान कृष्ण का किरदार निभाया था और इसी पर उनसे पूछा गया कि धार्मिक किरदार निभाने के बाद वो वेब सीरीज में एक अलग रोल में खुद को कैसे देखते हैं। बस इसी सवाल के बीच में श्वेता तिवारी ने हंसते हुए वो बयान दे दिया जिस पर विवाद खड़ा हो गया। सौ बात की एक बात यह कि केस दर्ज होने के बाद श्वेता तिवारी ने एक बयान जारी करके माफी मांग ली और अपने बयान को गलत तरीके से लिए जाने की बात कही। उन्होंने साफ किया कि किसी की भावना को ठेस पहुंचाना उनका मकसद नहीं था। उत्तर प्रदेश की हसनपुर विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार मुखिया गुर्जर के विवादास्पद बयान पर बीजेपी महिला मोर्चा ने पलटवार कर दिया। एक दिन पहले मुखिया गुर्जर का वीडियो बीजेपी नेता शलभमणि त्रिपाठी ने सोशल मीडिया पर शेयर किया था, जिसमें वो हसनपुर के मौजूदा बीजेपी विधायक की संपत्ति लूटने की बात करते नजर आए थे, जिसके बाद बीजेपी महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने मुखिया गुर्जर पर हमला बोल दिया। साथ ही उन्होंने महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा उठाकर समाजवादी पार्टी को भी निशाने पर ले लिया।
जो महिला सुरक्षित है वो बीजेपी में सुरक्षित है, हम किसी अन्य को नहीं जानते।
इस मुद्दे पर सियासी हंगामा बढ़ता देख समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार मुखिया गुर्जर ने अपने विवादास्पद बयान पर सफाई दी।
मैंने कोई संपत्ति लूटने की नहीं की, मैंने ये कहा था कि यहाँ का विधायक वो लूट खसोट में लगा हुआ है, तो तुम्हें उससे जो है छुटकारा दिलवाऊंगा।
हालांकि उस बयान के लिए उन पर केस दर्ज हो चुका है। सौ बात की एक बात यह कि हसनपुर विधानसभा सीट पर बीजेपी का कब्जा है। पार्टी के मौजूदा उम्मीदवार महेंद्र सिंह खड़गवंशी ने 2017 के चुनाव में यह सीट जीती थी, लेकिन इस बार समाजवादी पार्टी के टिकट पर खड़े मुखिया गुर्जर ने उनके खिलाफ ऐसा बयान दे दिया जिसके बाद बीजेपी उन पर लगातार हमलावर है। चुनावी गहमागहमी के बीच पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोत सिद्धू की बहन ने उन पर गंभीर आरोप लगाए। सिद्धू की अमेरिका में रहने वाली बहन सुमन तूर ने चंडीगढ़ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की,
ਦੀ ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋ
जिसमें वो सिद्धू से बेहद नाराज नजर आईं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया के सामने बोलते बोलते कई बार उनका गला भी भर आया।
ਮਾਫ ਕਰਿਓ ਮੈਨੂੰ।
सुमन तूर ने सिद्धू पर आरोप लगाया कि उन्होंने न कभी अपनी मां की सुध ली और न कभी अपनी बहनों की।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ
अपनी बात साबित करने के लिए वो बचपन की एक तस्वीर भी लाई, जिसे उन्होंने मीडिया के सामने दिखाया और फिर सिद्धू पर अपना गुस्सा उतारा।
ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਲਵਾਰਸ ਔਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ, ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਇਹਨੇ ਲਵਾਰਸ ਬਣਾਤਾ।
सुमन तूर का कहना है कि सिद्धू का एक पुराना इंटरव्यू पढ़ने के बाद उन्होंने मीडिया के सामने ये सारी बातें रखने का फैसला लिया, क्योंकि उनका कहना है कि उस इंटरव्यू में सिद्धू ने कहा था कि जब वो छोटे थे तभी उनके माता-पिता अलग हो गए थे। सुमन तूर ने उनकी इस बात को सरासर झूठ बताया और सिद्धू पर गंभीर आरोप लगाया कि उन्होंने पैसों के लिए अपने परिवार को छोड़ दिया।
ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ, ਆਪਣੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਬਹੁਤ ਭੁੱਖ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕੁਝ ਵੀ।
इतने बड़े आरोप लगे तो सिद्धू की ओर से उनकी पत्नी ने जवाब दिया और बोल दिया कि खुद को सिद्धू की बहन बोलने वाली सुमन तूर को वो जानती ही नहीं है।
ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ। ਫਾਦਰ ਦਾ ਪਹਿਲੀ ਮੈਰਿਜ ਸੀਗੀ ਕਿਸੇ ਲੇਡੀ ਨਾਲ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਦੋ ਡਾਟਰਸ ਹੋਈਆਂ।
नवजोत सिद्धू की बहन सुमन तूर की उम्र 70 साल है और उनकी दूसरी बहन और मां का निधन हो चुका है। सौ बात की एक बात है कि अमेरिका में रहने वाली नवजोत सिद्धू की बहन सुमन तूर जिस आर्टिकल की वजह से नाराज हैं वो उन्नीस सौ सत्तासी का एक आर्टिकल बताया जा रहा है। उनका आरोप है कि उस आर्टिकल में सिद्धू ने माता पिता के अलग होने से जुड़ी जो बात कही वो झूठ है और इसीलिए वो जरूरी सबूत लेकर सबके सामने आई। यूपी के बहराइच जिले की महसी विधानसभा सीट से टिकट नहीं मिलने पर समाजवादी पार्टी के नेता राजेश तिवारी और उनके समर्थक भावुक हो गए। पार्टी ने इस सीट से कृष्ण कुमार ओझा को उम्मीदवार बनाया, जिससे राजेश तिवारी और उनके समर्थकों को बड़ा झटका लगा, जो टिकट की उम्मीद में पिछले कई दिन से लखनऊ में डेरा डाले हुए थे। और जैसे ही समाजवादी पार्टी की लिस्ट में राजेश तिवारी का नाम नहीं होने की जानकारी मिली तो उनका एक समर्थक फूट फूट कर रोने लगा, जिसे राजेश तिवारी ढाढ़स बंधाने की कोशिश करते रहे।
धैर्य रखो ना प्लीज। चलिए सब ठीक होगा।
हालांकि अपने समर्थक को हौसला देने की कोशिश करते हुए राजेश तिवारी खुद भी भावुक हो गए और रुमाल की मदद से अपने और अपने समर्थक के आंसू पोंछने लगे। टिकट नहीं मिलने से राजेश तिवारी इतने नाराज हो गए कि उन्होंने समाजवादी पार्टी छोड़ने का फैसला कर लिया।
समाजवादी पार्टी में रहने का कोई औचित्य नहीं है और आने वाले दो एक दिनों में इस बात का कि हम घोषणा करेंगे।
यही नहीं, 2008 में समाजवादी पार्टी से जुड़े राजेश तिवारी ने अब दूसरी पार्टी के टिकट पर महसी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ने की बात कही। सौ बात की एक बात है कि 2012 में राजेश तिवारी ने बहराइच की महसी सीट पर समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, लेकिन वो बीएसपी के उम्मीदवार रहे कृष्ण कुमार ओझा से हार गए थे, जो 2019 में समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए और इस बार पार्टी ने उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया। गोवा में टीएमसी नेता लुइजिनो फलेरो चुनाव नहीं लड़ेंगे। गोवा में टीएमसी नेता लुइजिनो फलेरो ने विधानसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया और अपना टिकट पार्टी को लौटा दिया। लुइजिनो ने दलील दी कि उन्होंने युवाओं को मौका देने के लिए ऐसा किया। स्पेन के टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल जीत के साथ ऑस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल में पहुंच गए। उन्होंने सेमीफाइनल मुकाबले में इटली के मत्तेओ बेरेटिनी के खिलाफ 6-3, 6-3, 3-6 और 6-3 से जीत हासिल की। बजट सत्र से पहले कांग्रेस नेताओं की एक वर्चुअल बैठक हुई। इसमें फैसला लिया गया कि पार्टी संसद में चीन सीमा विवाद और किसानों का मुद्दा उठाएगी। इसके अलावा कोरोना प्रभावितों के लिए कांग्रेस राहत पैकेज की मांग भी करेगी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने बताया कि देश में 19 दिनों में 1 करोड़ प्रिकॉशन डोज लगाई गई। दिल्ली के अलीपुर इलाके से दिल दहला देने वाला एक वीडियो सामने आया। वहां एक रोज पहले मोटरसाइकिल सवार बदमाशों ने एक आदमी को गोलियों से छलनी कर दिया। मरने वाले की पहचान प्रमोद बजाड़ के तौर पर हुई, जिस पर कई मामले दर्ज थे। इस घटना का एक सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया।
जिसमें रात करीब साढ़े दस बजे प्रमोद अपने एक साथी के साथ सड़क से गुजरता दिखाई दिया। तभी सामने से एक मोटरसाइकिल आई जिस पर तीन बदमाश सवार थे। जैसे ही वो बदमाश सड़क से जा रहे प्रमोद और उसके साथी के पास पहुंचे, उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। गोली लगते ही प्रमोद सड़क पर गिर गया, जबकि उसका साथी वहां से जान बचाकर भाग निकला। इसके बाद एक बदमाश प्रमोद पर पिस्तौल से ताबड़तोड़ गोलियां दागता दिखाई दिया। इसी दौरान वहां एक दूसरा बदमाश भी दौड़ते हुए पहुंचा और उसने भी उस पर एक के बाद एक कई गोलियां दाग दी। बाद में तीनों बदमाश वहां से फरार हो गए। इस हमले में बुरी तरह घायल प्रमोद को फौरन अस्पताल ले जाया गया, जहां उसने दम तोड़ दिया। इस घटना के बाद पुलिस ने केस दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी। सौ बात की एक बात है कि प्रमोद बजाड़ गैंगस्टर नीरज बवानिया का रिश्तेदार था और उस पर हत्या की कोशिश समेत गैंगस्टर अमित भूरा को पुलिस हिरासत से भगाने का भी आरोप था। हालांकि पुलिस अभी गैंगवॉर जैसी किसी बात से इनकार कर रही है। breaking news आ रही है उत्तर प्रदेश से। अखिलेश यादव और उनके परिवार पर बेहद गंभीर आरोप लगे हैं। इल्जाम है कि आय से ज्यादा संपत्ति के मामले में उन्होंने सीबीआई के फर्जी दस्तावेज बनाए और उनका इस्तेमाल सुप्रीम कोर्ट में किया। एहतशाम खान हमारे साथ जुड़ रहे हैं। एहतशाम, ये जो केस कोर्ट में था उस पर बात हुई है ये?
देखिए, सीबीआई अदालत में ये मामला चल रहा है, उसमें आज अंतरिम आदेश आया है जिसमें कोर्ट ने ये कहा है कि अभी तक जो तथ्य सामने आए हैं उसमें अखिलेश यादव या उनके परिवार की तरफ कोई सबूत नजर नहीं आ रहा है, इसलिए और बहस की जरूरत है जिस पर 7 फरवरी से आगे बहस होगी। जी।
यानी यानी ये आ, जो आप कह रहे हैं कि गंभीर आरोप नजर नहीं आ रहा है।
जी, अभी तक जो सबूत सामने आए हैं कोर्ट के, उसमें कोई ऐसा इस तरफ संकेत नहीं मिल रहा है कि इन लोगों के खिलाफ आगे केस चलाया जाए, इसलिए अभी कोर्ट में और आगे 7 फरवरी से बहस होगी, जिसके बाद आगे कोर्ट कोई निष्कर्ष निकालेगा कि क्या इनके खिलाफ कोई केस बनता है या नहीं।
ठीक है, ठीक है, यानी कि हम हम जो बता रहे थे उससे उससे कुछ अलग है मामला, जैसा एहतशाम ने बताया। राजस्थान की जोधपुर यूनिवर्सिटी में पेंशन मिलने में देरी पर बवाल हो गया। छात्रों और रिटायर हो चुके कर्मचारियों ने वहां दीक्षांत समारोह के दौरान खूब हंगामा किया। उनका गुस्सा यूनिवर्सिटी के कुलपति पर फूटा और वो नारे लगाते हुए दीक्षांत समारोह में पहुंच गए। पेंशन मिलने में देरी का आरोप लगाने वाले छात्र और रिटायर हो चुके कर्मचारी सीधा मंच पर गए और कुलपति को काले झंडे दिखाने लगे। बवाल बढ़ता देखकर पुलिस वाले भी मंच पर चढ़ गए और छात्रों को खींचकर वहां से ले गए। लेकिन पेंशन की समस्या का समाधान ढूंढने पहुंचे कर्मचारी वहीं डटे रहे और कहते रहे कि बिना ज्ञापन दिए वो वहां से नहीं हिलेंगे। जिसके बाद पुलिस जबरदस्ती उन्हें बाहर ले जाने लगी। लेकिन हंगामा नहीं थमा। कर्मचारियों और पुलिस वालों के बीच कहासुनी भी हुई। यूनिवर्सिटी प्रशासन को बवाल का अंदेशा था, इसलिए पुलिस को पहले ही सूचना दे दी गई थी, जो दीक्षांत समारोह के दौरान वहां तैनात नजर आई।
लेकिन पुलिस की मौजूदगी में ही प्रदर्शनकारी कार्यक्रम वाली जगह पहुँच गए। प्रदर्शन में शामिल छात्र तो पुलिस से उलझने के मूड में भी दिखे। मंच पर चढ़ने से पहले वो उसके सामने खड़े होकर नारे लगाते नजर आए। इस दौरान पुलिस से उनकी हल्की झड़प हुई, लेकिन वो रुके नहीं और नारे लगाते रहे। थोड़ी ही देर बाद ये छात्र और यूनिवर्सिटी के पुराने कर्मचारी तेजी से मंच की ओर बढ़े, जिन्हें पुलिस वालों ने जबरदस्ती हटाया। इस हंगामे को रोकने के बाद पुलिस ने कुछ छात्रों को हिरासत में भी लिया। सौ बात की एक बात यह कि जोधपुर यूनिवर्सिटी के दीक्षांत समारोह में राज्यपाल, मुख्यमंत्री और जिला कलेक्टर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़े थे और प्रदर्शनकारियों का मकसद था कि वो अपनी बात उन तक भी पहुंचाएँ ताकि लंबे समय से चली आ रही पेंशन की समस्या का हल निकले। बीजेपी ने यूपी चुनावों के लिए अपनी छठी लिस्ट जारी कर दी। इक्यानवे उम्मीदवारों की इस लिस्ट में बीजेपी ने सत्रह मौजूदा विधायकों का टिकट काट दिया, जिनमें भोगनीपुर से विनोद कटियार का टिकट काटकर राकेश सचान को दिया गया, जो एक दिन पहले ही कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए। इसके अलावा हैदरगढ़ से विधायक रहे बैजनाथ रावत की जगह बीजेपी ने इस बार दिनेश रावत को टिकट दे दिया। वहीं बीकापुर सीट से बीजेपी ने विधायक शोभा सिंह चौहान की जगह उनके बेटे डॉक्टर अमित सिंह चौहान को उम्मीदवार बनाया, जबकि देवरिया से सत्यमणि त्रिपाठी का टिकट काटकर पार्टी ने शलभमणि त्रिपाठी पर अपना भरोसा जताया। इसी तरह बलिया की बेल्थरा रोड, बेल्थरा रोड सीट पर मौजूदा विधायक धनंजय कनौजिया का टिकट काटकर बीएसपी से बीजेपी में आए छट्टू राम को उम्मीदवार बनाया। लेकिन बड़े चेहरों पर भरोसा जताते हुए बीजेपी ने इलाहाबाद पश्चिम से सिद्धार्थनाथ सिंह को फिर उम्मीदवार बनाया, जबकि इलाहाबाद दक्षिण से विधायक नंद किशोर, माफ कीजिएगा, नंद कुमार नंदी को फिर टिकट दिया गया। सौ बात की एक बात यह कि अपनी छठी लिस्ट में बीजेपी ने सत्रह विधायकों के टिकट काटकर नए चेहरों को मौका दिया तो कई पुराने चेहरों पर भरोसा भी जताया। यूपी के लिए अपनी इस लिस्ट में बीजेपी ने नौ महिला और बीस अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों को टिकट दिया है। अब तक बीजेपी कुल 403 सीटों में 204 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर चुकी है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बीजेपी नेताओं पर चुनाव प्रचार के दौरान पर्चे बांटने पर निशाना साधा और उन पर कोरोना फैलाने का आरोप लगा दिया। अखिलेश ने यह मुद्दा तब उठाया है जब बीजेपी के कई बड़े नेता घर-घर जाकर प्रचार करने में जुटे हैं और इस प्रचार अभियान के दौरान बीजेपी नेताओं की तरफ से पर्चे बांटकर लोगों से वोट देने की अपील की जा रही है। इसी बात पर अखिलेश यादव ने बीजेपी को घेर लिया,
भारतीय जनता पार्टी के लोग पर्चा भी बांट रहे हैं तो कोरोना फैलाने के लिए बांट रहे हैं ऐसे करके।
लेकिन बीजेपी ने अखिलेश के आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया और उन पर यह आरोप लगाया कि वो जनता के बीच में जाने तक से घबरा रहे हैं।
आखिरकार क्या कारण है कि अखिलेश यादव जी हिम्मत नहीं जुटा पा रहे कि वो जनता के बीच में जाएँ?
कोरोना की वजह से चुनाव आयोग ने रैली, रोड शो और जनसभाओं पर पाबंदी लगा रखी है और इसी वजह से बीजेपी घर-घर जाकर प्रचार करने में जुटी है। सौ बात की एक बात यह कि यूपी में सबसे पहले पश्चिमी उत्तर प्रदेश में वोटिंग होगी, जिसे देखते हुए बीजेपी ने अपनी सारी ताकत इस इलाके में झोंक दी है। लेकिन 31 जनवरी तक कोरोना की वजह से रैली, जनसभा, पदयात्रा और रोड शो निकालने पर रोक है। इसी वजह से बीजेपी के कई बड़े नेता पश्चिमी यूपी के जिलों में घर-घर जाकर वोट की अपील कर रहे हैं।
नीतीश कुमार उत्तर प्रदेश में प्रचार नहीं करेंगे। जेडीयू ने यूपी विधानसभा चुनाव के लिए अपने स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी, लेकिन बिहार के सीएम नीतीश कुमार का नाम इसमें शामिल नहीं है, क्योंकि बिहार में बीजेपी और जेडीयू का गठबंधन है। ऐसे में वो वहाँ चुनाव प्रचार नहीं करेंगे। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने जलंधर में आयोजित एक चुनाव प्रचार कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने राज्य में बिजली, सड़क और रोज़गार की समस्या पर बात की।
पंजाब की सड़कें कैसे ठीक करनी है, बिजली के बिल, कितने बिजली के बिल आते हैं आपके? पंजाब में भी अब फ्री में बिजली देंगे, 24 घंटे बिजली देंगे।
शेयर बाज़ार में दिन भर बढ़त रही, लेकिन आखिरी घंटे में यह फिसल गया। इससे सेंसेक्स 77 अंक खिसककर सत्तावन हज़ार दो सौ पर बंद हुआ। साथ ही निफ्टी आठ अंक नीचे 17,102 पर लुढ़क गया। उत्तराखंड बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों की तीसरी सूची भी जारी कर दी। इसमें कांग्रेस छोड़कर आए किशोर उपाध्याय का भी नाम शामिल है। वो टिहरी सीट से चुनाव लड़ेंगे, जबकि इसी सीट से धन सिंह नेगी को कांग्रेस से टिकट मिला है, जो कि बीजेपी से कांग्रेस में गए थे। breaking news आ रही है रूस यूक्रेन विवाद पर। रूस यूक्रेन विवाद में चीन की एंट्री हो गई है। तीसरे विश्व युद्ध की आहट के बीच रूस का दोस्त चीन खुलकर उसके समर्थन में उतर आया है। चीन ने रूस की सुरक्षा से जुड़ी उन मांगों को बिल्कुल वाजिब बताया जो कि उसने अमेरिका और नेटो के सामने रखी थी। दो दिन पहले अमेरिका ने रूस की इन मांगों को ठुकरा दिया था, लेकिन जैसे ही यह खबर चीन को पता चली, उसके विदेश मंत्री ने अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन को फोन किया और चेतावनी दी कि वो यूक्रेन पर रूस की मांगों को गंभीरता से लें। इतना ही नहीं, बातचीत में यूक्रेन बॉर्डर पर रूस के एक लाख से ज्यादा सैनिकों की तैनाती को भी चीन ने बिल्कुल सही ठहराया है। और तो और उसने अमेरिका को ही तिल का ताड़ न बनाने की नसीहत दे दी। अमित पांडे हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अमित, तो चीन और रूस एक तरफ।
जी किशोर, देखिए चीन का जो ये रुख सामने आया है भारत के लिए भी इससे चिंता बढ़ती है। चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन से संवाद के बाद अपना ये रुख जाहिर किया है। इससे पहले भी हमने देखा है किशोर कि चीन और रूस अलग-अलग मंचों पर साझेदारी या भागीदारी के साथ सामने आए हैं और अब रूस को सहानुभूति देने के लिए चीन ने अपना ये जो रुख है वो जाहिर किया। हालांकि भारत ने इस पूरे के पूरे विवाद ने में अपनी खुलकर प्रतिक्रिया नहीं दी है, लेकिन भारत के लिए चीन का ये रुख चिंता का विषय जरूर है।
अब तक तो यूक्रेन को लेकर अमेरिका और रूस में ही तलवारें खिंची थी, लेकिन अब इस जंग की आहट में एक नए किरदार की एंट्री हो गई है। रूस के जिगरी दोस्त की एंट्री। भारत का पड़ोसी चीन खुलकर रूस के समर्थन में कूद गया है। समर्थन भी ऐसा कि चीन के विदेश मंत्री ने अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन को फोन किया और रूस की सुरक्षा से जुड़ी उन मांगों को बिल्कुल वाजिब बताया जो कि उसने अमेरिका और नेटो के सामने रखी थी। इतना ही नहीं, यूक्रेन बॉर्डर पर रूस के एक लाख से ज्यादा सैनिकों की जिस तैनाती की वजह से पूरी दुनिया को तीसरा विश्व युद्ध छिड़ने का डर सता रहा है, चीन ने उसे भी बिल्कुल सही ठहराया। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन पहले दिन से यह कहते आ रहे हैं कि रूस ने सिर्फ अपने सेल्फ डिफेंस यानी आत्मरक्षा के लिए पड़ोसी यूक्रेन की सीमा पर सैनिक लगाए हैं, क्योंकि अमेरिका और नेटो की सेना पूर्वी यूरोप में उसके पड़ोस तक आकर तन गई है और यूक्रेन को भी नेटो में शामिल कराना चाहती है। अमेरिका और उसके साथी देश रूस की दलील मानने को तैयार नहीं, वो नेटो में शामिल होने या न होने के फैसले को यूक्रेन की मर्जी बता रहे हैं। लेकिन चीन का मानना है कि पुतिन के दावे में दम है, इसलिए उसके विदेश मंत्री ने फोन पर अमेरिका को ही शांत रहने और बात का बतंगड़ न बनाने की नसीहत दे डाली। मतलब चीन ने सारा ठीकरा अमेरिका और नेटो पर फोड़ दिया और यह मान लिया कि यूक्रेन के मामले में रूस जो कर रहा है वो बिल्कुल ठीक कर रहा है। चीन ने तो अमेरिका को यह भी कह दिया है कि उसे और उसके साथी देशों को अब शीत युद्ध यानी कोल्ड वॉर वाला अपना रवैया छोड़ देना चाहिए, क्योंकि नेटो का विस्तार करके वो दुनिया को शीत युद्ध वाली ब्लॉक पॉलिटिक्स में ही बांट रहा है। इतना ही नहीं, चीन ने रूस के इस तर्क पर भी जोर दिया कि यूरोपीय महाद्वीप में देशों की सुरक्षा की एक ऐसी व्यवस्था बनाई जानी चाहिए जो कि संतुलित हो। मतलब कि साफ है, मतलब साफ है कि चीन का इशारा अमेरिका और 30 देशों के सैन्य गठबंधन नेटो के प्रभाव को खत्म करने की तरफ है। ये पहली बार है जब यूक्रेन विवाद में चीन खुलेआम रूस के साथ खड़ा हो गया। लेकिन इनसाइड स्टोरी तो ये तक बताती है कि इस रूस अमेरिका और नेटो के साथ चल रही अपनी बातचीत की एक-एक जानकारी पहले से ही चीन को रूस दे रहा था। मतलब चीन पिक्चर में भले अब दिखाओ, लेकिन यूक्रेन के मसले में वो पहले दिन से ही पूरी तरह रूस से जुड़ा हुआ था, उसके साथ था, उसे अंदर की सारी खबर थी, वो हालात पर अपनी नजर बनाए हुए था। लेकिन जैसे ही उसे पानी सिर के ऊपर से जाता दिखा, उसके विदेश मंत्री ने अमेरिका के विदेश मंत्री को फोन घुमा दिया और चेतावनी दी कि वो यूक्रेन पर रूस की मांगों को हल्के में कतई न लें और उनका हल निकालने पर काम करें। चीन की इस कॉल की टाइमिंग बेहद अहम है। ये तब की गई जब कुछ घंटे पहले ही अमेरिका ने रूस की सुरक्षा मांगों को मानने से इनकार कर दिया था। असल में रूस ने दिसंबर में यूक्रेन विवाद को सुलझाने के लिए अमेरिका और नेटो के सामने दो मुख्य मांगे रखी थी। पहली तो यह कि यूक्रेन को नेटो का सदस्य बनने से बैन कर दिया जाए। दूसरी यह कि नेटो रूस के पड़ोस यानी पूर्वी यूरोप से अपनी सेना और हथियारों की तैनाती हटा ले। लेकिन दो दिन पहले अमेरिका और नेटो ने रूस को लिखित जवाब भेजा और उसकी ये दोनों अहम मांगे ही ठुकरा दी। यूक्रेन के लिए चल रहे बवाल में अब तक पड़ोसी बेलारूस के अलावा कोई भी बड़ा देश रूस के हक में बोलने को तैयार नहीं था। लेकिन अब चीन के रूस के समर्थन में आने के बाद पूरा सीन ही पलट गया। मतलब अब अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया और फिर अमेरिका और रूस के बीच युद्ध छिड़ा तो चीन रूस को जिताने के लिए अपनी जान लगा देगा, और अगर चीन जंग में उलझा तो फिर यूरोप की आंच भारत तक भी आ सकती है। कूटनीति का सिद्धांत होता है दुश्मन का दुश्मन दोस्त, और रूस और चीन के रिश्ते तो काफी अच्छे दिख रहे हैं और दोनों का दुश्मन भी एक ही है, अमेरिका। ऐसे में अमेरिका को चेतावनी देकर चीन ने एक तीर से दो निशाने साधने की कोशिश की। एक तो उसने रूस का साथ देकर अपनी दोस्ती निभाई, दूसरा यह कि यूक्रेन विवाद के बहाने उसने ताइवान को लेकर भी अपना संदेश अमेरिका तक पहुंचा दिया। अपने बगल में एक टापू पर बसे ताइवान को चीन अपना हिस्सा मानता है। बहत्तर साल से उस पर कब्जा जमाने का सपना देख रहा है। इसी वजह से रूस और चीन की स्थिति लगभग एक जैसी है। जैसे पुतिन यूक्रेन को रूस से अलग देश नहीं मानते, वैसे ही चीन भी ताइवान को अपने नक्शे में मिलाना चाहता है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग तो खुलकर यह कह चुके हैं कि वो ताइवान को चीन में मिलाकर ही रहेंगे और अगर इसके लिए उंगली टेढ़ी भी करनी पड़ी तो वो चूकेंगे नहीं। यही वजह है कि बीते कुछ वक्त से चीन ने ताइवान पर दबाव बनाने के लिए अपनी तिकड़में भी बढ़ा दी हैं। पिछले साल तो उसने अपने रिकॉर्ड तोड़ रिकॉर्ड तोड़ जहाजों को ताइवान के एयर डिफेंस जोन में घुसा दिया था। बीते अक्टूबर में उसकी सेना के विमानों ने एक दिन में छप्पन बार ताइवान की हवाई सीमा में घुसपैठ की थी। ये चीन की ताइवान में अब तक की सबसे बड़ी घुसपैठ थी। वहीं बीते रविवार को उसकी वायुसेना के उनतालीस हवाई जहाज ताइवान के आसमान में दाखिल हुए थे, लेकिन ताइवान पर चढ़ाई के चीन के मिशन में अमेरिका आड़े आता है। असल में अमेरिका में एक कानून है जो कहता है कि ताइवान पर हमले की सूरत में अमेरिका को उसकी मदद करनी होगी। और पिछले साल राष्ट्रपति जो बाइडेन भी ये साफ कर चुके हैं कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो अमेरिका उसके साथ खड़ा होगा। इसी कारण लगे हाथ चीन के विदेश मंत्री ने फोन पर अमेरिकी विदेश मंत्री को ताइवान के मसले पर चेतावनी भी दे दी और दो टूक कहा कि वो आग से खेलना बंद कर दें। चीन ने यह भी कहा कि वो किसी भी देश के आंतरिक मामलों में बाहरी दखल के खिलाफ है। अब अगर यूक्रेन के मसले पर रूस का पलड़ा भारी हुआ तो फिर चीन के लिए भी ताइवान पर हमला करने का रास्ता साफ हो जाएगा। इसलिए चीन रूस के साथ खड़ा दिख रहा है, लेकिन चीन का सीधे तौर पर साथ मिलने से पहले ही रूस यूक्रेन के लिए एक ऐसा चक्रव्यूह बना रहा है जिसे वो भेद ही ना पाए। इसके लिए वो यूक्रेन के पास अपने जंगी जहाज और जेट तो तैनात किए हुए है ही, उसने इस इलाके में अपने इकलौती इकलौते साथी और यूक्रेन के पड़ोसी बेलारूस में भी अपने S U thirty five fighter jet खड़े कर दिए हैं, ताकि यूक्रेन के सिर्फ पूर्व से ही नहीं बल्कि उत्तर से भी उस पर धावा बोला जा सके। इतना ही नहीं, रूस बेलारूस के पश्चिमी बॉर्डर पर उसके साथ ज्वाइंट मिलिट्री ड्रिल भी कर रहा है। ये कोई मामूली सैन्य अभ्यास नहीं है, बल्कि अमेरिका और नेटो को खुली चेतावनी है, क्योंकि जहां युद्ध अभ्यास चल रहा है वो इलाका नेटो देशों लातविया, लिथुआनिया और पोलैंड के काफी करीब है। इसके साथ ही रूस यूक्रेन से लगे काले सागर में 20 से ज्यादा जंगी जहाज भी तैनात करके बैठा है। मतलब यह कि वो जल, थल और वायु हर मोर्चे पर यूक्रेन की घेरेबंदी कर चुका है। लेकिन रूस को जवाब देने के लिए अमेरिका ने हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज को मार गिराने वाली स्टिंगर मिसाइल और करीब 80 टन की 300 javelin anti tank missile Ukraine को भेज दी। जैवलिन पहले आसमान में करीब 500 फीट की ऊंचाई पर जाती है और फिर नीचे जमीन पर अपने टारगेट पर फटती है। इसी वजह से वो टैंकों का काल साबित होती है। अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो javelin anti tank missile Ukraine के लिए ब्रह्मास्त्र साबित हो सकती है, क्योंकि वो रूस के टी सेवेंटी टू टैंक के चिथड़े उड़ाने का दम रखती है। सद्दाम हुसैन के वक्त इराक में छिड़ी जंग में जैवलिन एंटी टैंक मिसाइल रूस के टी सेवेंटी टू टैंक के खिलाफ अपनी ताकत दिखा भी चुकी है और रूस ने यूक्रेन के बॉर्डर पर टी सेवेंटी टू बी टैंक ही तैनात किए हुए हैं। हालांकि तब से वो काफी अपग्रेड हो चुके हैं, लेकिन माना जा रहा है कि अमेरिका की जैवलिन मिसाइल उन पर भारी पड़ सकती है।